किसी भी प्रखंड और अंचल के विकास और सुविधाओं की जिम्मेदारी होती है प्रखंड के प्रखंड सह अंचल कार्यालय की। लेकिन जब प्रखंड कार्यालय का भवन ही गंदगी और कुव्यवस्था का शिकार हो तो क्या कहा जाए। हम बात कर रहे हैं दानापुर प्रखंड सह अंचल कार्यालय के नवनिर्मित भवन की। इस भवन में आपको जगह जगह गुटके और पान की पीक थूकी हुई मिलेगी। डस्टबिन के रहते हुए भी इधर उधर कचरा फेंका हुआ दिखेगा। शौचालय की बात करें तो उसमें घुसते ही उबकाई आ जाएगी। पीने के पानी के लिए भी कोई समुचित व्यवस्था यहाँ आपको नहीं दिखेगी। हालांकि शौचालय के अंदर का बेसिन जरूर साफ दिखा, लेकिन उसकी वजह जानकर और हैरानी होगी। दरअसल बेसिन में पानी पहुंचाने का पाइप ही कटा हुआ है, तो जब बेसिन में पानी ही नहीं जाता है तो इस्तेमाल भी नहीं होता है। और शायद यही वजह है कि बेसिन साफ है और बाहर गंदगी। इसके आगे की बात करें तो एक और बड़ी उदासीनता नजर आती है कि प्रखंड कार्यालय का पुराना भवन जो कि अब इस्तेमाल नहीं होता है, नए भवन में कार्यालय के शिफ्ट हो जाने के बाद वह जर्जर भवन और बड़ा सा कैंपस अब कूड़ादान और जानवरों के मलमूत्र त्यागने की जगह में तब्दील हो चुका है। अगर सरकार चाहती तो उस बड़े से भूखंड का कुछ बेहतर इस्तेमाल किया जा सकता था, लेकिन वह कचरे के डंपिंग जोन में बदल गया है। इतना ही नहीं, एक और बड़ी खामी दिखती है नए भवन के निर्माण में कि उसके बाहर तो ना तो आने जाने वाले लोगों और ना ही गाड़ियों के पार्किंग के लिए कोई शेड की व्यवस्था है। मजबूरन ब्लॉक के कर्मचारी दिन भर अपनी मोटरसाइकिल धूप से बचाने के लिए कार्यालय भवन के अंदर में लगाते हैं और जनता को तो धूप में खड़ा रहना नियति ही है। और यह सब तब है जब खुद प्रखंड विकास पदाधिकारी और अंचलाधिकारी समेत अन्य पदाधिकारी प्रतिदिन इसी जगह बैठते हैं। ऐसे में स्वच्छ भारत अभियान की क्या स्थिति है, यह समझने वाली बात है। ममता प्रसाद के साथ मनीष कुमार, AAPKI AAWAZ न्यूज़, पटना।